नमस्कार, आप देख रहे हैं MP News. मैं हूं अदिति, स्वागत करती हूं MP News के खास कार्यक्रम News Room में आपका। News Room की शुरुआत करेंगे इस वक्त प्रदेश में सबसे ज्यादा सुर्खियों में बनी हुई खबर से, जहां नामदेव दास त्यागी से यानी कि कंप्यूटर बाबा से जुड़ी हुई खबर को लेकर, जी हां, मध्य प्रदेश के औद्योगिक शहर यानी इंदौर में हुई शिवराज सरकार, जो शिवराज सरकार द्वारा कार्रवाई की गई कंप्यूटर बाबा के अवैध निर्माण पर, उसको लेकर इस वक्त सबसे ज्यादा खबर सुर्खियों में बनी हुई है। कंप्यूटर बाबा के अवैध निर्माण पर कार्रवाई की गई है, अवैध निर्माण को ध्वस्त कर दिया गया। तो वहीं कांग्रेस इस कार्रवाई को बदले की भावना से की गई कार्रवाई बता रही है। कांग्रेस नेता और पूर्व मंत्री JituPatwari ने इस पूरी कार्रवाई को लेकर प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने साफ कहा कि 15 साल तक जब भाजपा की सरकार थी, बीजेपी सरकार थी और जब कंप्यूटर बाबा बीजेपी में थे तब शिवराज सरकार को अवैध निर्माण नजर नहीं आए। उस वक्त उन्हें कोई अवैध निर्माण नजर नहीं आया, उस वक्त उन्हें कंप्यूटर बाबा संत नजर आते थे और अब जब वो कांग्रेस में शामिल हो गए हैं तो वो उन्हें शैतान नजर आ रहे हैं और उनका हर एक निर्माण सब अवैध निर्माण नजर आ रहा है। इस प्रकार की प्रतिक्रिया JituPatwari ने दी है शिवराज सरकार द्वारा की गई इस कार्रवाई को लेकर। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि जब वे बीजेपी में थे कंप्यूटर बाबा, तब उन्हें खुद शिवराज सिंह चौहान ने खुद उन्हें राज्य मंत्री का दर्जा दिया, लेकिन अब जब वो कांग्रेस में आ गए तो इस प्रकार की कार्रवाई की जा रही है जो कहीं ना कहीं सरासर गलत है। वैसे आपको बता दें कि 2018 में जब विधानसभा उपचुनाव, विधानसभा चुनाव हुए थे, उस वक्त कंप्यूटर बाबा जो थे, कंप्यूटर बाबा कांग्रेस में शामिल हो गए थे। उसके बाद से ही लगातार देखा जा रहा था कि कंप्यूटर बाबा बीजेपी पर हमलावर हैं, बीजेपी सरकार पर हमलावर है। लेकिन अब जब उपचुनाव होने वाले थे, उपचुनाव यानी 3 नवंबर को जो मतदान हुआ वो होने वाला था, उसके पहले लगातार देखा जा रहा था कि कंप्यूटर बाबा उन तमाम सीटों पर, उन तमाम, उन तमाम सीटों को लेकर एक अभियान उन्होंने छेड़ कर रखा था जिन पर ज्योतिरादित्य सिंधिया के समर्थक बतौर प्रत्याशी खड़े हुए थे, बतौर उम्मीदवार खड़े हुए थे, उनके खिलाफ उन्होंने अभियान छेड़ रखा था और उन वो जो सीटें थी वहां पहुंचकर उन्होंने उनके खिलाफ प्रदर्शन किया और ये कहा कि कांग्रेस का हाथ मजबूत करना है, ना कि जो भाजपा के प्रत्याशी खड़े हैं यानी कि जो ज्योतिरादित्य सिंधिया के समर्थक खड़े हैं उन्हें जिताना है। इस प्रकार के लगातार जो आंदोलन और आंदोलन चलाया जा रहा था कंप्यूटर बाबा के द्वारा बीजेपी को लेकर, लेकिन अब जब बीजेपी द्वारा कार्रवाई की गई है, शिवराज सरकार ने कार्रवाई की, तो कांग्रेस अब इसे बदले की भावना बता रही है। अब देखना होगा आगे कि आखिर ये जो पूरा मामला है आखिर क्या नए मोड़ आगे लेता है। आगे बढ़ेंगे अगली अपडेट की तरफ। अगली अपडेट है नोटबंदी के 4 सालों को लेकर। जी हां, आज यानी 8 नवंबर को नोटबंदी को पूरे 4 साल हो चुके हैं। 8 नवंबर के दिन ही रात 8 बजे मोदी जी ने, पीएम मोदी ने नोटबंदी का अनाउंसमेंट किया था। 500 और 1000 के नोट बंद करने का अनाउंसमेंट किया था और 200, 500 और 2000 के नए नोट जारी भी किए थे। उस वक्त पूरे देश में हड़कंप की स्थिति बची हुई थी कि आखिर अचानक से इस तरह से नोटबंदी जब लागू कर दी गई है, बिना किसी प्रॉपर रूल्स और रेगुलेशन के साथ, तो उस वक्त पूरे देश में हड़कंप मचा हुआ था। और खासकर इस नोटबंदी, वैसे सभी प्रकार बोल सकते हैं कि सभी प्रकार के जो उद्योग थे और जो उद्योगपति थे इस नोटबंदी के असर में आए थे, लेकिन ज़्यादातर असर उन लोगों को पड़ा था जो अपना जो लेन देन है वो कैश में किया करते थे, यानी जो छोटे उद्योगपति थे उन पर ये असर ज़्यादा नज़र आया। जो लोग कैश में लेन देन किया करते थे उन पर ये नज़र आया। काफ़ी सारे लोगों के कारोबार ठप हो गए, लोगों की नौकरियाँ छूट गई। ये सब नोटबंदी के दौरान देखने को मिला और उस वक्त विपक्ष भी मोदी सरकार पर हावी रही। विपक्ष ने कहा कि प्रॉपर रेगुलेशन के साथ ये नोटबंदी लागू नहीं की गई है। अगर प्रॉपर रेगुलेशन के साथ नोटबंदी लागू की जाती तो इस प्रकार से अचानक देश की जनता परेशान ना होती। और भी कई सारे मुद्दों को लेकर विपक्ष मोदी सरकार को घेर रही थी, तो वहीं मोदी सरकार ने मोदी सरकार ने नोटबंदी को लेकर वजह गिनाई कि जो काले धन का खात्मा है, नक्सल को लेकर, टैक्स चोरी को लेकर, ये जो तमाम प्रकार की वजह थी, मोदी सरकार ने नोटबंदी के पीछे ये तमाम वजह बताई थी। तो वहीं उस वक्त कोई सकारात्मक नजर नहीं आया, सकारात्मक असर नजर नहीं आया, विपक्ष हमलावर था। लेकिन अब जब आज पूरे चार साल हो चुके हैं नोटबंदी को, तो अब सकारात्मक असर नजर आ रहा है, क्योंकि अगर हम सर्वे की बात करें, जो सर्वे हुए हैं इस नोटबंदी को लेकर, तो अब ये देखा जा रहा है कि जो इंडिया की जनता है, भारत की जनता है, वो ज़्यादातर कैशलेस पेमेंट कर रही है, ज़्यादातर ऑनलाइन पेमेंट कर रही है, कैश से पेमेंट बहुत कम होता जा रहा है। और इसी के थ्रू एक सर्वे में ये भी सामने आया है कि टैक्स चोरी में कमी आई है। हम बात पिछले पिछले चार सालों की बात ना करें, अगर हम पिछले हम 2019 की ही बात कर ले तो 2019 में कुछ सत्ताईस प्रतिशत टैक्स चोरी के मामले सामने आते थे, तो वहीं अब केवल चौदह प्रतिशत मामले सामने आ रहे हैं, जो कहीं ना कहीं साफ तौर पर यह दिखा रहा है कि नोटबंदी है वो तमाम बोल सकते हैं कि जो तमाम मामलों और तमाम मुद्दों पर सकारात्मक साबित हुई है, सका, एक सकारात्मक उसका असर नजर आ रहा है। अब पूरा इस नोटबंदी का जो भी लोग अब यूज कर रहे हैं, कैशलेस यूज कर रहे हैं, टैक्स चोरी में सबसे ज्यादा ये साफ देखा जा रहा है कि नोटबंदी का सबसे सकारात्मक असर सामने आया है। आगे बढ़ेंगे अगली अपडेट की तरफ। अगली अपडेट है इंडियन प्रीमियम प्रीमियर लीग को लेकर, यानी आईपीएल को लेकर। आईपीएल मैच अब अपने अंत में पहुंच गया है। दूसरा क्वालिफायर आज यानी 8 नवंबर को शाम साढ़े सात बजे अबू धाबी में होना है। अब अपने अंत पे पहुंच चुका है आईपीएल। अब देखना काफी लाजमी होगा क्योंकि दूसरे क्वालिफायर में दिल्ली कैपिटल्स और सनराइजर्स हैदराबाद ये दोनों टीमें आमने सामने होंगी। और ये भी देखा जा रहा है कि जो सनराइजर्स हैदराबाद का पलड़ा है वो इस मैच में भारी नजर आएगा, क्योंकि अगर हम पिछले चार या पांच मैचों मैचों पर नजर डालें सनराइजर्स हैदराबाद के, तो सनराइजर्स हैदराबाद के जो पिछले चार मैच थे वो करो या मरो की स्थिति में थे, क्योंकि अगर सनराइजर्स हैदराबाद ये चारों मैच हार जाती तो वो फाइनल यहाँ तक कि इस क्वालिफायर राउंड पर भी नहीं पहुंचती। लेकिन सनराइजर्स हैदराबाद के जो कैप्टन है वार्नर की योजनाएं काम आई और अब सनराइजर्स हैदराबाद दूसरे क्वालिफायर राउंड में है। तो वहीं दिल्ली कैपिटल्स के तेज गेंदबाज शुरू में तो काफी काम आए, शुरू में सात मैच लगातार दिल्ली कैपिटल्स ने जीते, लेकिन जो आगे के पाँच मैच हुए उनमें से पाँच में से चार मैच में दिल्ली कैपिटल्स को हार का सामना करना पड़ा। केवल एक मैच में ही दिल्ली कैपिटल्स जीत दर्ज करवा पाई। और जो पहला क्वालिफायर राउंड हुआ मुंबई इंडियंस और दिल्ली कैपिटल्स के बीच, तो इसमें भी दिल्ली कैपिटल्स के गेंदबाज काम नहीं आए। काफी बेकार मैच साबित हुआ दिल्ली कैपिटल्स के लिए, क्योंकि इसमें भी दिल्ली कैपिटल्स को हार का सामना करना पड़ा। अब ये दूसरा क्वालिफायर राउंड है जो आज होना है। अब इन दोनों ही टीमों में से जो भी टीम ये मैच जीतती है वो सीधे फाइनल में जाएगी और देखना होगा कि मुंबई इंडियंस और जो भी टीम मैच जीतेगी उन दोनों के बीच होने वाले मैच में आखिर कौन सी टीम है जो आईपीएल की ट्रॉफी लेकर आगे जाएगी। आगे बढ़ेंगे अगली अपडेट की अगली अपडेट की तरफ। अगली अंतिम अपडेट है कोरोना संक्रमण को लेकर। कोरोना संक्रमण की बात करें तो कोरोना संक्रमण जब देश में शुरू शुरू में आया काफी उछाल देखा गया, फिर गिरावट आई बीच में। अगर हम जून की बात कर ले, फिर जुलाई, अगस्त, सितंबर, इसमें काफी उछाल देखा गया। अक्टूबर में काफी मामलों में गिरावट नजर आई, लेकिन अब दोबारा थोड़ी थोड़ा उछाल नजर आ रहा है। हम बात करें अगर दिल्ली की, तो इस वक्त दिल्ली की हालत कोविड नाइन्टीन को लेकर काफी खराब हो चुकी है, काफी खस्ता हो चुकी है। दिल्ली के स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन के अनुसार इस वक्त दिल्ली के हालात काफी खराब है। मरीजों के लिए जो कोविड नाइन्टीन के मरीज हैं उनके लिए बिस्तरों की ज्यादातर व्यवस्था की जा रही है। इस वक्त तो होटलों और घरों में सेवाएँ देने पर अभी विचार किया जा रहा है, अभी उतना विचार नहीं किया गया। इसके साथ ही ये भी कहा जा रहा है, अगर हम स्वास्थ्य मंत्री की बात माने, उनके अनुसार देखा जाए तो उनके अनुसार ये जो अभी मामले सामने आ रहे हैं काफ़ी ज़्यादा सामने आ रहे हैं और हो सकता है कि आने वाले कुछ समय बाद ये मा, इन मामलों में कमी भी देखी जाए। इसमें सबसे ज़्यादा अगर कारण की बात करें, आखिर इसके पीछे वजह क्या है, तो जैन के अनुसार, सत्येंद्र जैन के अनुसार उन्होंने कहा कि इस वक्त लापरवाही ज़्यादा बढ़ती जा रही है। आ, मानते हैं कि इस वक्त त्योहारों का सीज़न है, त्योहार आ रहे हैं, लोग सेलिब्रेट करते हैं, लेकिन आप अपने उत्साह में इतने ज़्यादा उत्साहित हो जाते हैं कि आप सेफ्टी प्रिकॉशंस रखना भूल गए और यही लापरवाही सामने आ रही है कि दिल्ली में ज़्यादातर नए मामले सामने आ रहे हैं। तो वहीं अगर ये व्यक्ति कोई सोच रहा है कि अभी तक उसे कोरोना नहीं हुआ है तो वो अब मास्क नहीं लगाएगा और उसे कोरोना नहीं होगा, तो ऐसा नहीं है, कोरोना उसे भी हो सकता है। तो सावधानी बरते, दो गज की दूरी रखें और मास्क लगाएं। इसके साथ ही हम पिछले 24 घंटों की बात करें तो पिछले 24 घंटे में पैंतालीस हजार छह सौ चौहत्तर नए मामले देश में सामने आए हैं और पाँच सौ उनसठ लोगों की मौत हो चुकी है। रविवार सुबह स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा जारी किए गए ये आंकड़े हैं पिछले 24 घंटे के। और, और अगर हम कुल बात करें कि अब तक कुल मौतें कितनी हुई है, तो पाँच सौ उनसठ नई मौतों को मिलाकर अब तक एक लाख छब्बीस हजार एक सौ इक्कीस मौतें हो चुकी हैं। इसके साथ ही इस वक्त देश में सक्रिय मामले पाँच लाख बारह हजार छह सौ पैंसठ हो गए हैं। डिस्चार्ज होने वाले मरीजों की बात करें तो पिछले 24 घंटे में उनपचास हजार बयासी मरीज डिस्चार्ज हुए हैं, जिन्हें मिलाकर अब तक ठीक होने वाले मरीजों की संख्या अठहत्तर लाख अड़सठ हजार नौ सौ अड़सठ हो गई है। तो इस वक्त दिल्ली में जहां उछाल देखा जा रहा है तो देश में शायद थोड़ा बहुत नजर आ रहा है कि अभी कमी आ रही है मामलों में, लेकिन सभी को पूरी, पूरे देश की जनता को इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आप घर से बाहर निकल रहे हैं तो दूरी रखें, मास्क लगा के रखें, सैनिटाइज करें अपने हाथों को, क्योंकि अभी तक कोरोना गया नहीं है, अभी भी सावधानी रखना ज़रूरी है। क्योंकि अगर हम एक मुहावरे की बात करें कि नज़र हटी और दुर्घटना घटी, तो इसी प्रकार से अगर आपने सावधानी नहीं बरती तो कोरोना संक्रमित भी हो सकते हैं। फिलहाल News Room के अपडेट से आज इतना ही। ताज़ा अपडेट्स MP News पे लगातार जारी है और धन्यवाद।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।